हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 01 का दिसंबर 2021 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में अगर हम सबसे पहले बात करें अपने बुक के बारे में, तो जो हमारा बुक है उसका नाम है प्राचीन और मध्ययुगीन समाज, जिसके अंदर में बात करते हैं कि किस प्रकार से मानव का उद्भव हुआ, किस प्रकार से मानव अपने आप को विकास किया, किस प्रकार से अपने समाज का निर्माण किया, उसके बारे में हम इस पूरे बुक के अंदर में स्टडी करते हैं। चलिए आज के हम क्वेश्चन पेपर को थोड़ा डिटेल में समझते हैं और जानेंगे इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में किस तरह के क्वेश्चंस हैं, उसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, उसका आंसर हम कैसे लिख सकते हैं। दोस्तों, हर क्वेश्चन पेपर की तरह ये क्वेश्चन भी आपका 3 घंटे का ही है। आपको 100 नंबर मिले हैं इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में, और आपको एक वर्ड लिमिट का हमेशा याद रखना है कि 500 वर्ड के अंदर में ही आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है। अगर आप इससे कम में लिखते हो तो भी आपको नंबर प्रॉपर नहीं मिलते, इससे ज़्यादा भी लिखते हो तो भी नंबर आपको प्रॉपर नहीं मिलेंगे। तो एक वर्ड लिमिट है, आपको उसको मेंटेन करना है और आपको कोशिश करना है कि उस वर्ड लिमिट के अंदर में ही आप आंसर लिखो। इससे पहले भी The E Nub के ऊपर में बहुत सारे क्वेश्चन पेपर की वीडियोस ऑलरेडी डली हुई हैं, तो आप उन वीडियोस को भी जरूर देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। स्पेशली आप लास्ट 5 ईयर की वीडियोस जो क्वेश्चन पेपर की है उसको भी जरूर देखें, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, उससे आपको एग्जाम के अंदर में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। चलिए आप आगे हम स्टार्ट करते हैं और अपना क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, जिसके अंदर हम बात करते हैं कि मानव द्वारा कृषि को अपनाने के परिणाम, एक टिप्पणी लिखी है। आपको एक टिप्पणी लिख रहा है कि मानव ने किस प्रकार से कृषि अपनाया। अब देखो, जब हम बात करते हैं मानव की, तो मानव का उद्भव कैसे हुआ, सबसे पहले हमें ये समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो जब मानव का उद्भव हुआ तो पहले मानव इस प्रकार का नहीं था, ठीक है। धीरे धीरे समय के साथ में परिवर्तित हुआ और जो आज मानव का स्वरूप है, जिसको हम चिंतनशील मानव कहते हैं, जो सोच सकता है, जिसको सोचने की शक्ति है जिसके पास में, तो इस मानव के स्वरूप को हम होमोसेपियंस सेपियंस भी बोलते हैं, ठीक है। तो जब मानव का शरीर बन गया, मानव बन गया, तो ऐसा था नहीं कि वो डायरेक्ट कृषि करने लगा। तो किस प्रकार से कृषि की ओर बढ़ा, तो कृषि की ओर बढ़ने के लिए सबसे पहले मानव अपना जीवन किस प्रकार से व्यतीत कर रहा था वो हमें समझना पड़ेगा। तो मानव क्या करता था, शिकार करता था। शिकार किसका करता था, तो छोटे जानवरों का शिकार करता था, संग्रहण करता था, ठीक है। संग्रहण किसका करता था, कंदमूल के फलों का संग्रहण करता था अपना जीवन व्यापन के लिए, अपने जीवन को खाने पीने के लिए, जो भी रोजमर्रा की जिंदगी है उसके लिए, ठीक है। रसद करता था। रसद क्या होता था, अगर मान लो कोई बड़ा जानवर ने किसी जानवर को मार रखा है तो उसको खरोच खरोच के खाना, इस तरह का काम रसद करता था। या फिर मछलियों के ऊपर में वो डिपेंड रहता था, नदियों के किनारे में मछली को मार के खाता था। तो इस तरह का जीवन आरंभ में मानव का चल रहा था। अब समय के साथ में क्या होता था, जिस जगह पे वो रह रहा है तो वहाँ पे कुछ परिवर्तन आता है, समय के साथ में चीज़ें बदलती हैं। मानव अग्रसर होता है पशुओं को पालतू बनाने के लिए, जिसके अंदर में वो कुत्ते का, भेड़ का, बकरी का, इन सबको पालतू स्टार्टिंग में बनाना स्टार्ट करता है। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह के प्रमाण मिलते हैं कि किन जानवरों को पालतू बनाया गया। तो मानव इस तरह से पशुओं को पालतू बनाना स्टार्ट करता है। अब वो पशुओं को पालतू जब बनाना स्टार्ट करता है तो क्या होता है, पशुओं के साथ में एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल भी करता है। और इस ट्रैवल के दौरान जो खाना बदोश की जो जिंदगी थी ना, एक जगह से दूसरी जगह जाने की, इस दौरान में ही कहा जाता है कि पशुओं को पालतू बनाया गया, ठीक है। अब पशु को पालतू बनाने का रीजन क्या था खाना बदोश के टाइम पे, एक जगह से जब दूसरी जगह जाते थे तो कभी रास्ते में उनको भूख लगी, कभी किसी तरह की कोई ज़रूरत पड़ी तो वो उनको मारकर खा सके, इसके कारण से भी उनको पालतू बनाया गया। और जो जिस तरह के जानवर को उन्होंने सेलेक्ट किया पालतू बनाने के लिए, उन पर ज़्यादा खर्चा नहीं होता था, मतलब उनको ज़्यादा देख रेख की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। वो जो भी बचे खुचे होते थे इंसानों के वो खा सकते थे, आसपास के इन्वायरमेंट में ईजिली ढल सकते थे, इसके कारण से उन जानवरों को सेलेक्ट किया गया। उसके बाद मानव कई सारे जो ग्रुप था एक जगह से दूसरी जगह जाते थे तो कुछ ग्रुप एक जगह रुक कर खेती बाड़ी जैसी व्यवस्था के अंदर में लगना शुरू स्टार्ट हुआ होता है और वो एक जगह पर रहकर कृषि जैसी व्यवस्था को अपनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से माना जाता है कि कृषि की शुरुआत होती है। तो मानव आरंभ में किस तरह के फसलों को उगाया, किस तरह से ग्रो किया, फसलों को किस तरह से लेकर आगे बढ़ा। और सबसे बड़ी बात क्या थी कि जो पूरी व्यवस्था के अंदर में जितने भी मानव थे सभी ने कृषि की ओर अग्रसर नहीं हुए। समय के साथ में धीरे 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 लोगों ने कृषि को अपनाना स्टार्ट किया। ठीक है, तो ये पूरा मानव का कृषि के परिणाम आते हैं। कृषि का परिणाम क्या निकलता है, मानव विकसित होता चला जाता है, मानव का एक आवास मिल जाता है। जो मानव कृषि व्यवस्था को नहीं अपना रहे तो उनका एक स्थायी आवास नहीं था। स्थायी आवास मतलब क्या, एक परमानेंट घर का एड्रेस नहीं था। अब जो कृषि को अपना रहे थे तो उनको खेती बाड़ी करने के लिए, अगर मान लो कहीं पर खेती बाड़ी कर रहे हैं तो एक जगह पर रहकर उनको ऑलमोस्ट छः महीने तो देने पड़ेंगे, तब उनका फसल उगेगा, कम से कम छः महीने। तो छः महीने एक जगह रह रहे तो मतलब एक परमानेंट एड्रेस है कि इस एड्रेस पे ये बंदा मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से एक स्थायी आवास मिलता चला गया। ठीक है, साथ साथ में क्या हुआ कि उनको दूसरी जो चीज़ें थी उस पर ज़्यादा डिपेंडेंसी नहीं रही। साथ में पशुपालन भी कर सकते थे, अपना घर बार भी चला सकते थे, कृषि पे भी निर्भर थे। ठीक है, और कृषि की निर्भरता के कारण से क्या हुआ, उनके जो रोज़मर्रा के जो जीवन व्यापन के तरीकों में बहुत ज़्यादा परिवर्तन आता चला गया। ठीक है, तो ये सारा कुछ आप एक्सप्लेन कर सकते हो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के अंदर में। और और भी मैंने जो पीछे के क्वेश्चन पेपर बना रखे हैं उसके अंदर उनको वीडियोस को देखो तो आपको ज़्यादा पॉइंट्स मिल जाएंगे, क्योंकि ये बस आपको एक समझाने के लिए कि किस तरह के क्वेश्चन हैं, आपको क्वेश्चंस क्या पूछे जाते हैं, ठीक है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या होता है वो समझाने की कोशिश मैं इस वीडियो के अंदर में कर रहा हूँ। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड आता है जिसमें हम बात करते हैं कांस्ययुगीन सभ्यताओं के बारे में और कांस्ययुगीन सभ्यताओं के अंदर में जो सामाजिक संरचना है हुआ उसके बारे में। अब देखो कांस्ययुगीन सभ्यता होता क्या है, सबसे पहले ये समझो। अब आरंभिक मानव आया तो मानव ने अपने साथ में कोई औजार तो लेके नहीं आया, गन वन बंदूक तोप ये सब तो लेकर आया नहीं। तो आरंभ में मानव ने जीवन व्यापन के लिए सबसे पहले शिकार को चुना। छोटे जानवरों को जब शिकार कर रहा था तो उसने क्या किया, औजार बनाने का भी बात आई भाई कि औजार कैसे बनाओगे। तो औजार के लिए क्या किया, पत्थरों का यूज किया। ठीक है, पत्थर का जब यूज करा था तो पत्थर छोटे छोटे थे नहीं, तो बड़े पत्थरों को स्टार्टिंग में यूज किया गया। फिर धीरे धीरे समय के साथ में छोटे पत्थरों का भी उपयोग किया गया जिसके धारदार बनाने की कोशिश की गई। इस तरह से चीजें चल रही थी। फिर जब कांस्य की सभ्यता का शुरुआत होता है तो वहां पर क्या होता है, कांस्य के जो पदार्थ थे उनका उपयोग करना, लोहे की चीजों का उपयोग करना, ठीक है, लोह युगीन सभ्यता के अंदर में। तो यहाँ पर अलग अलग तरीके से औजारों के अंदर में डेवलपमेंट होता है, विकसित होता है और उस विकास की प्रक्रिया के कारण से मानव का जो स्वरूप था उसके अंदर भी परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। मानव की जो रहन सहन प्रक्रिया थी उसके अंदर में परिवर्तन देखने के लिए मिलता है।
इवन आप ये कह सकते हो कि जो पूरा सामाजिक संरचना था मानव का, उसके अंदर में विकास देखने के लिए मिलता है। अब विकास किस प्रकार से आता है? अब पहले का मानव जो था खेती करने के लिए हल पे डिपेंड था कि भाई खेत को जोतने के लिए हल की जरूरत है, तो हल किसके होते थे? लकड़ी के बने होते थे, लक्कड़ के बने होते थे। पर अब कांस्य युग सभ्यता के कारण से क्या हुआ, जो हल के फाल होते थे, जो जमीन के अंदर में जोतने का काम करता था, उस फाल को लोहे का बनाया गया, जिसके कारण से खेती करना ईजी हुआ। तो मतलब क्या हुआ, समाज की जो संरचना थी उसके कारण उसके ऊपर भी, भी इंपैक्ट पड़ रहा है इसका। तो किस प्रकार से इंपैक्ट पड़ रहा है वो आप यहाँ पे काउंट कर सकते हो, देख सकते हो। साथ साथ में क्या हुआ, जैसे सिंचाई जैसी व्यवस्था थी, तो पहले क्या था, सिंचाई के ऊपर में किस तरह से सिंचाई की जाती थी, वर्षा के ऊपर में किस प्रकार से निर्भर होते थे, ठीक है। अब कांस्ययुगीन सभ्यता के कारण से उसके अंदर में भी विकास देखने के लिए मिलता है, उसका स्वरूप के अंदर में परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो ये सारी चेंजेस यहाँ पर कांस्ययुगीन सभ्यता के अंदर में सामाजिक संरचनाओं के अंदर में आ जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है प्राचीन यूनान में जो अभिजात वर्ग था और कृषक वर्ग के मध्य जो संघर्ष की प्रकृति रही उसकी चर्चा करनी है। अब देखो प्राचीन यूनान की जब हम बात करते हैं तो वहां पे क्या होता है कि जो दोनों वर्ग हैं, दोनों वर्ग आपस में संघर्ष जैसी स्थिति बनकर आती है। इसका मेन रीजन क्या होता है कि जो जो अभिजात वर्ग था वो धीरे धीरे स्ट्रांग होता जा रहा था, ठीक है। स्ट्रांग होने का रीजन क्या था कि उनके कंट्रोल में जो जितनी भी भूमि थी, जमीन थी ना, भूमि थी, भू व्यवस्था था, वो सारा आ रहा था। कर व्यवस्था, भू व्यवस्था, राजनीतिक जो व्यवस्था थी वो सारा अभिजात वर्गों के कंट्रोल में जा रहा था, जिसके कारण से वो अधिक मजबूत होता जा रहा था और जो कृषक वर्ग था, मजदूर वर्ग था, वो कमजोर होता जा रहा था। अब इसका इंपैक्ट ये पड़ता है कि कृषक वर्ग कमजोर होने के कारण से, ठीक है, उनके ऊपर कर का बोझ बढ़ जाता है, टैक्स बढ़ जाता है, भाई टैक्स आपको ज़्यादा देना है। साथ साथ में उनकी जो ज़मीन हो, होती है वो छिन जाती है, क्योंकि वो ज़मीन डायरेक्टली इनडायरेक्टली किसके कब्जे में चली जाती है, अभिजात वर्ग के कब्जे में चली जाती है। और टैक्स का बोझ बढ़ने के कारण से क्या होता है कि अब जो कृषक वर्ग है वो उधार लेने के लिए मजबूर हो जाता है, ठीक है। आप उधार लोगे किसी ना किसी से तो उधार लोगे, ठीक है, इसको चुकाने के लिए इस तरह से, ठीक है। तो अब कृषक वर्ग के पास अपनी खुद की जमीन ना होने के कारण से क्या होता है, डिपेंडेंसी जो होती है उसकी दूसरे पे निर्भरता बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस तरह से सारी चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है, कॉन्फ्लिक्ट देखने के लिए मिलता है, दोनों के बीच में संघर्ष जैसी स्थिति बनती है प्राचीन यूनान के अंदर में। तो आप यहाँ पे उसको भी डिफाइन कर सकते हो। देखो यहाँ पे एक चीज़ और आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जितने व्यूवर्स यहाँ पे देख रहे हैं, तो Ma History की MHI 01 और बाकी जितने भी सब्जेक्ट है आपको सभी की वीडियोस आपको The E Nub पे मिल जाएंगी, आपको उनके प्लेलिस्ट में जाकर देखनी है। और यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन इस क्वेश्चन पेपर में है, चाहे आप किसी और क्वेश्चन पेपर की बात करते हो, मोस्टली क्वेश्चन रिपीटेड है, तो आपको क्या करना है, पीछे के जो भी क्वेश्चन पेपर की वीडियोस है उनको भी देखना है, तो वहाँ से आपको बहुत सारे पॉइंट्स मिलेंगे, जो प्रॉपर तरीके से सॉल्व करवाया वो भी आपको आइडिया मिलेगा। तो उन वीडियोस को देखोगे तो ये थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। इस वीडियो के अंदर में बस हम क्वेश्चन पेपर को डिस्कशन कर रहे हैं क्योंकि सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट रिपीटेड है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, जहां पे हम बात करते हैं रोमन साम्राज्य में ईसाई धर्म की स्थापना। अब देखो रोमन साम्राज्य के अंदर में ईसाई धर्म की स्थापना हुई कैसे, किस प्रकार से वो ईसाई धर्म की ओर अग्रसर हुए। अब यहाँ पे ये देखा जाता है जो रोमन एम्पायर था पूरा, वो पूरा एक राजा महाराजाओं के कंट्रोल में था और जो वहाँ की पूरी जो व्यवस्था थी वो धर्म को, धर्म के मतलब धर्म के पक्ष में थी ही नहीं। पर जब समय के साथ में जो ईसाई धर्म था, जो ईसा थे, वो उसका इम्पैक्ट लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा पड़ने लगा, ठीक है। और लोग जो भी थे वो उनसे बहुत ज़्यादा मतलब प्रभावित हो रहे थे, ठीक है, उनकी तरफ खींचे चले जा रहे थे, जिसके कारण से डर के कारण से, एक डर भय के कारण से, ठीक है, यहाँ पे साफ वर्ड यूज़ किया गया है भय, भय के कारण से रोमन साम्राज्य ईसाई धर्म को अपनाने के लिए मजबूर हो जाता है। अब किस तरह का भय था? अब भय था विद्रोह का, कि जो वहाँ की जनता है, जो आम जनता है, कहीं विद्रोह ना कर दे ईसाई धर्म को लेकर, ठीक है, कहीं राजा के खिलाफ ना आ जाए, जिसके कारण से क्या होता है, जो राजा की जो व्यवस्था थी, राज्य की जो व्यवस्था थी, उसके अंदर में ईसाई धर्म को अपनाने की प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है। पूरी तरह से तो नहीं अपनाई जाती है, पर समय के साथ में धीरे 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 करके पूरी तरह से ईसाई धर्म को अपनाया जाता है और उसको एक राजधर्म के तौर पर माना जाता है और पूरे विश्व के अंदर में फैलाने का भी स्वरूप कार्य किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ईसाई धर्म को अपनाया जाता है। एक तो नॉर्मली यहाँ पे ये देखा जाता है भय, ठीक है, जब धर्म बहुत ज़्यादा तेज़ी से विकास करने लगता है, जब धर्म बहुत तेज़ी से ग्रो करता है, लोगों के स्वरूप के अंदर में, लोगों के अंदर में जब वास करने लगता है, लोग उसको एक्सेप्ट करने लगते हैं, तब वहाँ पर जब राजा होता है उसको लगता है डर कि भाई ये कहीं विद्रोह ना बन जाए, जो लोग हैं, आम जनता जो है कहीं विद्रोह ना कर दे, जिसके कारण से रोम के अंदर में ईसाई धर्म को अपनाया जाता है, उसकी स्थापना की जाती है, उसको राजधर्म के तौर पर लिया जाता है, ठीक है। तो ये समझ में आता है, चौथा क्वेश्चन भी आपको समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर हम बात करते हैं यूरोप में सामंतवाद की प्रमुख विशेषताएं और विस्तार की विवरण दीजिए। अब देखो सबसे पहले ना यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको समझते हो कि यूरोप में सामंतवाद है क्या, वो बताना है और उसकी विशेषताएं बतानी है। तो हमें सबसे पहले हमें सामंतवाद भी समझना पड़ेगा कि सामंतवाद होता क्या है। तो सामंतवाद फ्यूडलिज्म, सामंतवाद का जो नॉर्मल सिंपल सा अर्थ होता है ना हिंदी के अंदर में, उसको हम कहते हैं भूमि का टुकड़ा, ठीक है, भूमि का छोटा सा भूमि का टुकड़ा। अब देखो सामंतवाद जब भी आप पढ़ोगे तो इसको दो स्वरूप में पढ़ते हैं। यहाँ पे यूरोप लिखा हुआ है, अगर यहाँ पे भारत लिखकर आ जाए तो भी आपको आंसर बनाना पड़ेगा, क्योंकि सामंतवाद का दो स्वरूप होता है, एक यूरोप के अंदर में सामंतवाद, एक भारत के अंदर में सामंतवाद, ठीक है। तो दोनों स्वरूपों को आपको याद करने की जरूरत है। इसके अंदर में जो क्वेश्चंस बनते हैं वो दो तीन तरह के क्वेश्चंस बनकर आते हैं सामंतवाद का। एम एच आई जीरो वन के अंदर में सामंतवाद वाला जो यूनिट है उस पूरे यूनिट के अंदर में चार चैप्टर है, चारों चैप्टर को मैंने अच्छे से करवा रखा है, तो उन चैप्टर्स को भी जरूर देखें, आपको बहुत अच्छे से आइडिया मिलेगा, क्योंकि सामंतवाद का एक ना एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है एग्जाम के अंदर में। क्वेश्चंस किस तरह के बनते हैं सामंतवाद का, पहले ये समझते हैं, फिर इस क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। मेनली इसके अंदर में क्वेश्चन बनकर आता है कि सामंतवाद की विशेषताएं क्या है, सामंतवाद के चरण क्या है, कितने चरण में सामंतवाद आता है, तो मतलब दो चरण, कौन कौन से चरण, फर्स्ट चरण, सेकंड चरण। तो दोनों चरण के ऊपर में भी इंडिविजुअल क्वेश्चन बन के आ जाते हैं, कई बार एक ही क्वेश्चन बनकर आता है, तो इसको भी ध्यान रखना है। सामंतवाद का डिक्लाइन मोड क्या था, ठीक है, डिक्लाइन कैसे किया उसने, पतन कैसे हुआ, इसके बारे में बताना है, ठीक है। इसका इंपैक्ट, शहरीकरण पर इंपैक्ट कैसा पड़ा, ये भी बताना है। सामंतवाद का स्टार्टिंग कैसे हुआ, किस तरह से विकास किया इसने, ये भी क्वेश्चन बनकर आया था। तो मतलब चार पांच क्वेश्चन इस पूरे यूनिट के अंदर में से निकलते हैं और एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर में आता है।
अब इस क्वेश्चन में बात करते हैं यूरोप में सामंतवाद की विशेषताएं। अब देखो यूरोप में सामंतवाद की अगर विशेषताएं कर, कहते हैं तो क्या होता है कि राजा द्वारा, जो राजा था उसके द्वारा क्या करता है कि अलग अलग तरीके के लोगों को अपॉइंट किया जाता है अपने ज़मीन की रक्षा के लिए। अलग अलग तरीके से उनको ज़मीन दिया जाता है, जिसके साथ में कुछ अधिकार भी दिए जाते हैं, जिसके अंदर में किस प्रकार के अधिकार होते हैं, तो सेना को रखने का अधिकार होता है कि उनके पास अपनी खुद की सेना हो सकती है, ठीक है, कर वसूलने का अधिकार मिल जाता है। तो इस तरीके की कुछ खासियत होती है जिसके कारण से क्या होता है, राजा का डायरेक्ट कनेक्टिविटी जो होती है ना, कम्युनिकेशन, वो बढ़ जाता है अपने भूमि पे, अपने लोगों पे बढ़ जाता है, क्योंकि वो एक तरह से राजा का अधिकारी को नियुक्त, राजा द्वारा एक अधिकारी को नियुक्त किया जाता है अपने जमीन के ऊपर में, जो सामंत का काम करती है, नाइट का काम करती है, एक तरह से मान लो जो गार्ड का काम करती है, ठीक है, जो उस जमीन की देखभाल करती है, उसके ऊपर कर वसूलती है और बदले में क्या लेता है राजा उनसे, कर टैक्स लेता है, जो भी अपने वसूली किया वो टैक्स लेता है। देखो सामंतवाद का जब भी आप क्वेश्चन पढ़ते हो ना, तो मुझे हमेशा एक एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल याद आता है गेम ऑफ थ्रोन का, गॉट का। अगर आपने नहीं देख रखा है तो करो, कभी अगर टाइम मिले, बहुत लंबी सीरीज है, वेब सीरीज है गेम ऑफ थ्रोन, उसको जरूर देखें, जिससे आपको समझ में आएगा सामंतवाद क्या होता है। मतलब एक किंग होता है, एक राजा होता है, और उसके आसपास में जितनी भी भूमि है वो राजा की भूमि है, सारी राजा का है, ठीक है। तो उस सभी भूमि पे तो राजा राज नहीं कर सकता ना, तो क्या करता है राजा कि कुछ अपनी ज़मीन का टुकड़ा अलग अलग लोगों को दे देता है कि आज से तुम इस ज़मीन पर राज करोगे, ठीक है। और जो व्यक्ति राज करने वाला तो वो क्या करता है, टैक्स वसूलता है, वहाँ पे अपने कानून लागू करता है, अपने तरीके से रेगुलेट करता है। But end of the result ये रहता है कि वो जवाबदेही किसकी रहती है, वो राजा के प्रति जवाबदेही उसकी रहती है, ठीक है। तो इस तरीके से सामंतवाद यहाँ पे आता है, ठीक है, समझ में आता है। सातवां क्वेश्चन आता है हमारा, मध्यकालीन यूरोप में व्यापार और वाणिज्यिक प्रथाओं का ब्यौरा। अब देखो जब मध्यकालीन यूरोप की हम बात करते हैं तो किस तरह से व्यापार ग्रो कर रहा था, उसकी यहाँ पे नए नए व्यापार के तरीके खोजे गए, जिसके अंदर में अलग अलग क्षेत्रों का व्यापार की बात करते हैं हम। अमेरिका जैसे अमेरिका हो गया, भारत हो गए, ठीक है, अफ्रीका जैसे जो देश थे, इनकी खोज की जाती है इस टाइम पीरियड पे, ठीक है। समुद्री यात्राएं जो की जाती है, समुद्री रास्ताओं का खोज की जाता है, नए नए व्यापार के लिए मसाले और अलग अलग आइटम्स की खोज की जाती है, जिसके अंदर में भारत का स्पेशली जिक्र किया जाता है, मसालों के लिए, कपड़ों के लिए, रेशम उद्योग के लिए जिक्र किया जाता है। तो किस प्रकार का जो ये व्यापार करने का तरीका था, किस प्रकार से वो व्यापार कर रहे थे, किस तरह से नई चीज़ों का उपयोग कर किया जा रहा था, वो यहाँ पे आपको डिफाइन करना होता है। तो मध्यकालीन यूरोप के अंदर में जो व्यापार की वाणिज्यिक प्रथाओं के बारे में जब हम बात करते हैं ना, तो सबसे पहले यहाँ पे आता है कि किस प्रकार से वो विकास किए, किस प्रकार से उनकी आर्थिक नीतियां थी, उसके बारे में हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। साथ साथ में हम बताते हैं कि नए मार्गों का खोज किस प्रकार से हुआ। तो समुद्री मार्ग के अंदर में आ जाता है कि अमेरिका जैसे जगहों का खोज किया गया, भारत का खोज किया गया, ठीक है, अफ्रीका जैसे कंट्रियों का खोज किया गया और उसके आधार पर व्यापार किया गया। व्यापार के अंदर में भारत के अंदर में आ जाता है कि मसालों का व्यापार किया गया, ठीक है। वहीं पे अफ्रीका की हम बात करते हैं तो कई सारे जो अलग अलग बेशकीमती पत्थर तो हुआ करते थे, उसकी व्यापार के लिए हीरा अफ्रीका का उपयोग किया गया। वहीं पर भारत के अंदर में मसालों का, ठीक है, रेशम उद्योगों का, इसके व्यापार के लिए भारत का उपयोग किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे व्यापार पद्धति जो पूरी थी ना, उसकी प्रथाएं थी, उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना होता है, ठीक है, समझ में आता है। आठवां क्वेश्चन हम बात करते हैं, आधुनिक यूरोप में आधुनिक यूरोप के संक्रमण में आर्थिक और सांस्कृतिक परिवर्तन किस प्रकार से हुआ। अब देखो, आधुनिक यूरोप की जब हम बात करते हैं तो मतलब क्या, एक व्यापार के स्वरूप से यूरोप विकास किया, धीरे धीरे वो ग्रो करने लगा, तो उसकी आर्थिक और सांस्कृतिक परिवर्तन क्या थे। अब देखो, व्यापार के लिए नए मार्गों का खोज पे वो विकास करता है, खोज पे वो जोर देता है, सांस्कृतिक नए नए सांस्कृतिक जो तत्व होते हैं उसको अपनाने की कोशिश करता है। यहाँ पे सांस्कृतिक परिवर्तन से क्या अर्थ होता है कि जब यूरोपवासी जो थे एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे तो वहाँ के जो कल्चर थे उसको भी अपनाया गया, वहाँ की जो व्यापारिक पद्धति थी उसको भी अपनाया गया। उससे पहले जब ये व्यापारिक खोज नहीं हो रहा था, रास्ते नहीं पता थे, तो उससे पहले वो मसालों के बारे में नहीं जानते थे, रेशम उद्योगों के बारे में नहीं जानते थे। भारत आए, वहाँ पे देखा मसाले हैं तो उसका व्यापार करना स्टार्ट किया। तो किस प्रकार से आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन आ रहा था समाज के अंदर में, उसका भी यहाँ पे जिक्र किया जाता है। ठीक है, यूरोप के अंदर में क्या परिवर्तन था, क्या इंपैक्ट था, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं। ठीक है, समझ में आता है। आधुनिक यूरोप में किस प्रकार से संक्रमण हुआ, संक्रमण मतलब क्या, फैलाव किस तरह से हुआ। अब देखो, भारत के अंदर में आर्थिक प्रक्रिया किस प्रकार की थी, आर्थिक नीति किस प्रकार की थी, ये हम यहाँ पे डिफाइन करके बताते हैं कि इस प्रकार की आर्थिक नीति रही होगी, इस प्रकार से सांस्कृतिक संक्रमण रहा होगा यूरोप के अंदर में। ठीक है, और वही यहाँ पर आ जाता है सारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर में हम बात करते हैं मध्यकाल में यूरोप तथा एशिया के नगरीकरण विकास की चर्चा करना होता है कि नगरीकरण व्यवस्था किस प्रकार से विकसित हुआ उसके बारे में बताना होता है। देखो, जब हम नगरीकरण व्यवस्था के बारे में बात करते हैं ना, तो सबसे पहले क्या आता है कि किस तरह से हमारे पास चीज़ें हैं, किस प्रकार से हमारे पास सुविधाएं हैं। ठीक है, तो यूरोप और एशिया जो नगरीय विकास की जब हम बात करते हैं तो दोनों लगभग सेम टाइम में एक साथ बसावट की ओर अग्रसर होते हैं। सबसे मेन चीज़ नगरीकरण के अंदर में आता है पलायन, ठीक है, विस्थापितकरण। एक जगह से लोग जब दूसरी जगह आते हैं तब उस जगह को विकास करते हैं। आज मैं दिल्ली में हूँ, ठीक है, और दिल्ली की जो पॉपुलेशन है ऑलमोस्ट ढाई करोड़ से ऊपर की है। बट क्या दिल्ली के जो लोकल लोग हैं, जो यहाँ पे जन्मे हुए हैं, जो दिल्ली के ही रहने वाले हैं, क्या वो ढाई करोड़ में आते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं। जो यहाँ पे ढाई करोड़ लोग रहने वाले ना, उसमें से मान के चलो सेवेंटी परसेंट ना बाहर के हैं। बाहर का कहने का मतलब क्या, कोई दिल्ली बिहार से आया है, कोई यूपी से आया है, कोई बंगाल से आया है, तो इस तरह करके वो पॉपुलेशन है, ठीक है, जिसके कारण से दिल्ली बना है। अगर लॉकडाउन की हम बात करते हैं तो जिस टाइम पर लोग जो थे पलायन करके अपने अपने घर जा चुके थे, तो दिल्ली की जो अर्थव्यवस्था थी एक तरह से रुक चुकी थी। फैक्ट्री में काम करने वाले लेबर नहीं थे, ठीक है, रोड पर रिक्शा चलाने वाले लोग नहीं थे, इस तरह की स्थिति हो चुकी थी। तो मतलब एक दिल्ली की जो व्यवस्था थी पूरी तरह से रुक गई थी, ठीक है, ये हमें देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे मध्यकाल के अंदर में जब हम बात करते हैं नगरीकरण का, तो नगरीकरण व्यवस्था के अंदर में लोगों का क्या विस्थापन का क्या रोल रहता है, किस प्रकार से लोग विस्थापित हो रहे थे, किस प्रकार से नगर का निर्माण हो रहा था, नगर के निर्माण के अंदर में जो नगर की प्रक्रिया थी किस प्रकार से जोर दिया गया, ठीक है। यहाँ पे हम ये साफ देख सकते हैं कि यूरोप थोड़ा ज़्यादा जल्दी विकास करता है, बट भारत की विकास की प्रक्रिया थोड़ा स्लो रहती है, बट वहाँ पे बसावट का क्या रोल रहता है वो हम यहाँ पे समझ पाते हैं। आर्थिक प्रक्रिया के नज़रिए से भी देखते हैं कि किस प्रकार से शहर का निर्माण होता, नगर का निर्माण हो रहा था, ठीक है, ये भी हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे ये नोवा क्वेश्चन के अंदर में इस तरह से आप डिफाइन कर सकते हो।
इस क्वेश्चन पेपर को जब मैंने देखा था दिसंबर 2021 वाले को, तो मुझे ये समझ में आया कि इसमें ज़्यादातर जो क्वेश्चन है दोस्तों रिपीटेड क्वेश्चन है आपके, जो मैंने पीछे क्वेश्चन पेपर सॉल्व करवा रखे हैं उसके, ठीक है। तो आपको सबसे पहले करना क्या है, MA history MHI 01 के जो लास्ट 5 ईयर का क्वेश्चन पेपर की वीडियो है ना उसको जरूर देखना है। उसके, उसको अगर आप देखते हो तो उसके अंदर मैंने हर एक पॉइंट्स को डिफाइन कर रखा है, अच्छे से लिख रखा है, तो आपको वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। उसके बाद में और भी क्वेश्चन पेपर की वीडियोज़ डली हुई हैं, उनको भी देखें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है और आपको एंड द रिजल्ट आपको समझ में आएगा, चीज़ें अच्छे से क्लियर कर पाओगे। इस वीडियो का मेन मोटिव मेरा ये था कि जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन के पैटर्न क्या होते हैं, क्वेश्चन कहना क्या चाहता है, क्वेश्चन के अंदर में आंसर क्या बनता है, उसको मुझे आप तक पहुंचाना था, जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं वीडियो को एंड करूंगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो friends thank you so much, bye bye, take care, all the best.